Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं जो नाश्ता लेके आई हूँ ना, बहुत ही टेस्टी भी है और बहुत ही यूनिक है और बहुत ही मतलब सुंदर भी लग रहा है। और इसको बड़े को दोगे, छोटों को दोगे, जो भी जिनको दोगे ये खुश हो जाएँगे। और ये इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, ऐसे भी खा सकते हो और बिल्कुल झटपट बन जाता है। तो ये क्या है चलिए देखते हैं। तो एक बोल ले लिया है, कोई भी बर्तन ले लीजिए, एक कटोरी कोई सेट कर लीजिए, उससे लेंगे चावल का आटा। तो एक छोटी कटोरी से मैंने चावल का आटा लिया है। तो चावल का आटा जैसे नहीं लेना चाहते या नहीं है आपके पास तो आप चावल ले सकते हैं और चावल को धो लीजिए दो पानी से, उसके पानी में डाल करके दो से तीन घंटे के लिए सोक कर दीजिए, नहीं फुला लीजिए या तो रात भर फुला सकते हैं और ग्राइंड करके ले सकते हैं। अब ले लिया एक कटोरी, छोटी कटोरी से चावल का आटा, तो आधा कटोरी लिया है दही। तो आधा कटोरी या वन फोर्थ कटोरी, तो आधा कटोरी लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और पानी ले लिया है और पानी डाल करके तो सब मिला करके दो कप पानी लगेगा। तो मैंने थोड़ा सा पानी पहले डाला है, आधा कप मतलब कटोरी के बराबर, और उसके बाद मिक्स कर लिया। उसके बाद एक कटोरी लिया है, उसके बाद आधा कटोरी और लूँगी। तो देखिए इस तरह से इसको थोड़े थोड़े पानी दे करके घोलते जाइए, एक ही बार पानी नहीं दीजिएगा, इससे क्या होगा ना लम्स हो जाएँगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा पानी दे करके इसको मिक्स करते जाइए तो इससे अच्छा बनेगा रेसिपी। तो चलिए मैं थोड़ा थोड़ा ही दिखा रही हूँ और बिल्कुल डिटेल से दिखा रही हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो। और बिल्कुल ये नया रेसिपी है और आप देखोगे ना तो सच में सरप्राइज हो जाओगे और बिल्कुल लगेगा ना कि ये अंडा का आमलेट है, तो यानी वेजिटेरियन ये आमलेट ही बनेगा। तो कैसे बनेगा देखते हैं। तो देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया, लेकिन अभी गाढ़ा है ये, तो मैं थोड़ा सा और इसमें पानी और डाल देती देती हूँ। तो देख सकते हैं ना गाढ़ा, तो थोड़ा सा इसमें और पानी डाल ली हूँ। सब मिला करके दो कप लगभग लगा है। तो दो कप ज़रूरी नहीं कि ज़्यादा भी लग सकता है कम, क्योंकि चावल के आटे पर डिपेंड करता है, तो उसी अनुसार ज़्यादा कम थोड़ा दो तीन चम्मच ज़्यादा कम लग सकता है। तो इससे घबराइएगा नहीं। तो मैं दिखा देती हूँ कि कितना पतला होना चाहिए। देखिए इस तरह का पतला होना चाहिए, देखिए है ना, तो इस तरह का होना चाहिए। अब इसको क्या करेंगे, ढक करके इसको छोड़ देंगे कम से कम आधा घंटा। आप बीस पच्चीस मिनट भी रख सकते हैं, लेकिन आप आधा घंटा रखोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देखिए हाफ एन आवर के लिए छोड़ दिया था, और नहीं है तो दस पंद्रह मिनट में भी बना सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने देख सकते हैं इस तरह का है। तो अब इसमें पानी डालना ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल अच्छा है। अब इसमें नमक डाल देंगे और जैसे नमक आप कोई मसाला डालना चाहते हैं तो मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको वाइट ही रख रही हूँ। क्यों रख रही हूँ आगे बताऊँगी। तो देखिए इस तरह से मिला लिया है मैंने और मिला करके इसमें कुछ और भी डालूँगी। तो देखिए यहाँ पे लिया है इनो। तो इनो अगर आपके पास नहीं है तो खाने वाला सोडा, मीठा सोडा या बेकिंग सोडा बोलते हो ना, वो वन फोर टी स्पून के बराबर डाल दीजिए। तो तीन से चार पिंच ऐसे कर, मतलब पिंच से डाल दीजिए। और इसमें हाफ टी स्पून मैंने डाला है, यानी हाफ पैकेट डाला है इनो। तो दोनों में से कोई भी चीज़ डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है। अब एक छोटी कटोरी लेंगे और उसमें तीन से चार चम्मच इसको निकाल लेंगे। तो देखिए दो और ये तीन, अब मैं क्या करती हूँ थोड़ा थोड़ा और ले ली, पाँच बार ले आप लोग भी ऐसा करते हैं क्या, तीन बार ना लेकर के पाँच बार मतलब चार या पाँच बार लेते हो? तो मैंने पाँच बार थोड़ा थोड़ा लिया है तो समझिए तीन चम्मच ही है। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे। अगर हल्दी पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा येलो फूड कलर एक ड्रॉप से थोड़ा सा कम ही, या पाउडर है तो पाउडर भी डाल सकते हैं। तो मैंने हल्दी से थोड़ा सा हल्दी और डाला था, उसके बाद इसको मिक्स कर लिया है और दोनों को रख लिया है। अब क्या करना है मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह का कढ़ाई लेना है। अगर इस तरह का कढ़ाई नहीं है तो आप तवा ले सकते हैं, जो नॉन स्टिक तवा होता है ना, तो अगर थोड़ा सा गहरा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से जैसे पौच जो बनाते हो ना, पोच पोच ही बोलते हो ना, अंडा का पोच, उस तरह का जो छोटे छोटे ये स्पून बड़ा जैसा रहता है, अगर आपके पास है तो उसमें भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने वाइट वाला डाला, उसके ऊपर येलो डाल दिया है। और देखिए बस क्या क्या कढ़ाई को थोड़ा सा एक बूंद तेल से पोंछ लिया था, डाल करके और टिश्यू पेपर से पोंछ लिया था। आप एक बूंद डाल भी सकते हैं, एक दो बूंद ऊपर से। तो देखिए थोड़ा सा मैंने गाजर डाला है कद्दूकस किया हुआ, धनिया पत्ता डाला, प्याज भी डाल सकते हैं, चीज़ डाल सकते हैं। अब देखिए एक बूंद ही मैं तेल डाल रही हूँ, कोई भी तेल डालिए या घी डालिए, सरसों का तेल मैंने डाला है, कोई भी तेल डाल सकते हैं। और ढक करके पकने दीजिए, दो से तीन मिनट में ये हो जाएगा। तो देखते रहिएगा। और ये देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से हो गया है। आप इसको थोड़ा थोड़ा निकाल लीजिए, क्योंकि मैं एक बूंद ही तेल में बनाई हूँ और ज़्यादा इसमें आ, मतलब छूट छूट जाता है, चिपकता नहीं है। और अगर आपके पास नॉन स्टिक है तो नॉन स्टिक में भी बना सकते हैं, कोई भी मोटे तले में बनाइए। तो कि ये पक चुका है, लेकिन थोड़ा सा मैं इसको क्या करती हूँ, पलट लेती हूँ, तो इससे कुछ दिक्कत नहीं होगा। और ढक करके एक मिनट के लिए और पकाती हूँ। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। अब इसको पलट के देखते हैं कि कुछ देखिए बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और कोई भी चेंज नहीं इसमें आया है। देखिए पक गया ना, तो सेम तरीके से बिल्कुल एक बूंद तेल से मैंने बनाया है। और अभी देखिए इसको फिर से मैंने पोंछ लिया था थोड़ा सा, और दो चम्मच फिर से मैं डाल देती हूँ। और उसके बाद वाइट बैटर डाला है, उसके ऊपर येलो, तो स्पून से दो तीन स्पून इस तरह से डालते जाइए। तो बहुत ही सुंदर सुंदर तो लगता ही है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और जिसे आप लंच बॉक्स के लिए बना रहे हो या कोई भी नाश्ते में पता नहीं चल रहा है क्या बनाऊं, बच्चे को दूं या बड़े को दूं, किसी को दे सकते हैं। तो इसमें एक बूंद तेल से बना हुआ है, आप इसको बिना तेल के भी बना सकते हैं। तो नॉन स्टिक में बना रहे हैं तो बिना तेल के भी बना सकते हैं। तो इस तरह से बनाएंगे तो आप सोच रहे हैं कि क्या बनाऊँ, तो इस तरह से आप बना करके दे सकते हैं। लंच बॉक्स में भी देंगे तो बच्चे भी तो उसको मतलब आपका जो लंच बॉक्स है वो अब लेके जाएंगे, वो चट करके आएंगे। तो है ना बहुत ही अच्छा चीज़। और इसको इसके ऊपर सब्जी भी मैंने डाल दिया, और भी सब्जी डाल सकते हैं। तो देखिए उसको उखाड़ लिया है और उसके बाद इसको पलट लिया। थोड़ा सा पलटेंगे, ज़्यादा नहीं, इसको दबाना नहीं है, नहीं दबाएंगे तो उसका जो कलर मतलब डिजाइन जो बना हुआ वो ख़राब हो जाएगा। अब इसको देखिए पलट लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा-थोड़ा तेल में ही बना हुआ है। उसके बाद मैंने एक बूंद भी तेल नहीं डाला है, पहले पोंछ लिया था उसके बाद नहीं डाला है। अब अगली बार अगर तीसरी बार बनाऊंगी तो एक बूंद दे दूंगी, तो आप या तो एक बूंद दे सकते हैं। तो देखिए सारे मैंने बना लिया है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना, बस एक छोटी कटोरी चावल के आटे से और कुछ भी नहीं, मतलब नमक और ये सब तो डाला ही है। और देख सकते हैं इतना इजी और इतना ये टेस्टी लगता है ना, इजी तो बनता ही है नाश्ता और टेस्टी भी बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं बिल्कुल लग रहा है कि अंडा का पौच जब इस तरह से रख देते हो तो लगता है बिल्कुल फ्लावर। तो आप इस तरह से नाश्ता बनाइए और आपको ये नाश्ता की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए मैंने टोमेटो सॉस रख दिया है तो क्या हुआ ना, येलो वाइट है और रेड में रखा तो और भी सुंदर लग रहा है। तो आपको कैसा लगा ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो फिर से मैं बोल रही हूँ कि लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और जितना हो सके अपने फ्रेंड और फैमिली के पास शेयर कीजिएगा। अपने फेसबुक पे व्हाट्सएप पे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इसको मैं तोड़ करके भी दिखाती हूँ, बहुत ही मैं जब बनाई ना तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और बिल्कुल एक बूंद तेल से मैंने बनाया है, एक एक बूंद तेल ही दिया, ज़्यादा कुछ नहीं दिया। अब इसको तोड़ कर दिखाती हूँ कैसा बना है। देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, है ना, जालीदार बिल्कुल बना है ये नाश्ता और बहुत ही अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि बिल्कुल अंडा से बना हुआ है, लेकिन कोई भी अंडा नहीं है। इस तरह से जब अंडा से पौच बनाते हो ना तो इसी तरह से बनता है और इसको बच्चों को दोगे तो बिल्कुल खाएंगे ही, और जैसे अलग अलग नाश्ता बना करके दोगे तो बच्चे खुश भी रहेंगे और खा के आएंगे। तो देखिए मैं खा के दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी लग रहा था। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी, ये नाश्ता की रेसिपी, इजी नाश्ता की रेसिपी कैसी लगी, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching.